हेलो नमस्कार, मैं रोहित सर, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आप सभी के भरोसेमंद चैनल यानी Become Teacher पे। तो आशा करता हूं कि आप सभी बहुत बढ़िया होंगे। और आज की वीडियो में अगर हम बात करते हैं तो आज का वीडियो जो भी बच्चे 2025 के लिए एंट्रेंस की तैयारी करना चाहते हैं तो प्रॉपर सिलेबस की अगर हम बात करते हैं बिल्कुल टॉपिक वाइज, तो उसके बारे में बात करेंगे। और साथ ही साथ अगर हम लोग बेस्ट बुक्स की जो आप लोग परेशान रहते हैं उसके बारे में भी चर्चा करते हैं। और यहाँ पे कुछ CTET से रिलेटेड आप लोगों को मैं बात करूंगा कि कुछ स्टूडेंट्स का सवाल भी था कि सर CTET कब एलिजिबल होंगे हम लोग, कैसे क्या होगा, तो उसके बारे में भी बात करेंगे। इसके पहले मैं आप सभी को बताना चाहता हूं कि इसके पहले मैंने D.El.ED क्या है, एलिजिबिलिटी से लेकर फॉर्म फिलअप से लेकर कितने कैटेगरी क्या है, सब कुछ उसमें मैंने बताया हुआ है। तो उस वीडियो का लिंक आपके डिस्क्रिप्शन में, इस वीडियो के यानी कि डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, तो वहां से आप लोग देख लीजिएगा कि क्या चीज रहने वाला है। ये पार्ट टू है, यानी कि सिलेबस इसमें बात करेंगे और बेस्ट बुक्स की बात करेंगे। तो सिलेबस सबसे पहले समझते हैं। और आप सभी को मैंने बताया भी था कि इसमें एलिजिबल कौन से स्टूडेंट्स होंगे, यानी कि सामान्य कोटि वाले जो होते हैं जनरल कैटेगरी, वो ट्वेल्थ में पचास प्रतिशत है आपका अंक। ट्वेल्थ में कितना मार्क्स रहेगा, पचास प्रतिशत, तो इसके लिए आपके एलिजिबल है। और बाकी के जितने कैटेगरी हैं उनका पैंतालीस परसेंट रहेगा, यानी जनरल को छोड़कर जो भी कैटेगरी है पैंतालीस परसेंट रहेगा, तो आप इसके लिए एलिजिबल हो जाएंगे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं सिलेबस में कि जैसे यहाँ पे मैं बात करूँ विषय दिया हुआ है, ठीक है। तो विषय में देखिए ध्यान से, सामान्य हिंदी या उर्दू पच्चीस क्वेश्चन, अगर कोई हिंदी लिया है तो पच्चीस क्वेश्चन, कोई उर्दू लिया है तो पच्चीस क्वेश्चन। गणित पच्चीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, विज्ञान बीस क्वेश्चन, सामाजिक अध्ययन यहाँ से मैं बात करूँ बीस क्वेश्चन, सामान्य अंग्रेजी की बात करते तो बीस क्वेश्चन, और तर्क शक्ति यानी रीजनिंग दस क्वेश्चन। टोटल प्रश्नों की संख्या हो जाती है यहाँ पे एक सौ बीस प्रश्न। एक सौ बीस प्रश्न की अगर हम बात करते हैं तो एक सौ बीस अंक का हो जाएगा, यानी एक प्रश्न एक अंक का, और कोई भी यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग नहीं रहता है आपके एग्जाम में। ये सिलेबस बना बताने का मुख्य उद्देश्य ये है कि कई स्टूडेंट समझ पाते हैं कि D.El.ED क्या है, लेकिन प्रॉपर सिलेबस ना पता होने के कारण भी मतलब वो छोड़ भी देते हैं कि चलो हम नहीं करते हैं D.El.ED। लेकिन जब सिलेबस जानकारी होती है तो वो उनको इंटरेस्ट आ जाएगा। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, ठीक है। ए, वीडियो को आप सभी को स्किप नहीं करना है, क्योंकि मैं एक एक सबका टॉपिक भी बताने वाला हूं। तो आपको समझ में आया कि एक सौ बीस प्रश्न एक सौ बीस अंक का रहेगा, एक क्वेश्चन एक अंक का, यानी कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं रहती है। अब आपको हिंदी में क्या पढ़ना है, गणित में क्या पढ़ना है, मैथमेटिक्स में, उसके बारे में थोड़े बहुत हम लोग समझ लेते हैं। तो जैसा कि ये अगर मैं बात करूं, ये ऑफिशियल हम बात करते हैं कि ये ऑफिशियल सिलेबस है, बीएसईबी के द्वारा लॉन्च किया गया था जब पहली बार एंट्रेंस आया था दो हज़ार बाईस में, तो लॉन्च किया गया था। वहीं से मैं आप सभी को, क्योंकि हिंदी और इंग्लिश अलग था, तो यहाँ पे अगर हम बात करते हैं।
कि ये दिख रहा है कि D.El.ED संयुक्त प्रवेश परीक्षा पाठ्यक्रम, संयुक्त प्रवेश परीक्षा यानी एंट्रेंस एग्जाम के लिए, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए हिंदी के लिए साफ-साफ लिखा गया है टेंथ स्टैंडर्ड, कौन से क्लास के लिए है, तो टेंथ क्लास के लिए, ठीक है। तो टेंथ स्टैंडर्ड्स के मतलब टेंथ के बेसिस पे रहता है, बहुत ही बेसिक चीज है। सबसे पहले इसमें क्या पढ़ना है हमें, संधि पढ़ना है, ठीक है। इसमें संधि पढ़ेंगे, समास पढ़ेंगे, संक्षेपण, ठीक है, और भी जितने हैं मुहावरे, लोकोक्तियां, वाक्य प्रयोग, शुद्धि, पदबंध, वाच्य भेद, वाक्य प्रकार, साहित्य शास्त्र में आपका शब्द शक्ति, व्यंजना अलंकार, अर्थ अलंकार, उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा, विरोधाभास, छंद प्रमुख आदि, छंद आदि, ठीक है। यानी इतने टॉपिक आपको हिंदी में पढ़ना है। तो ये ग्रामर का पार्ट है और हिंदी कौन पढ़ाएगा आप सभी को पता है, ठीक है, यानी कि शालिनी मैम पढ़ाती हैं हिंदी बहुत अच्छे से, आपको कहीं से भी कोई दिक्कत नहीं होगा। अब बात करते हैं यहाँ पे कि अंग्रेजी का, इंग्लिश की अगर हम लोग बात करते हैं कि इंग्लिश में क्या-क्या पूछता है, तो इंग्लिश को थोड़ा डिटेल में देखिए, ठीक है। यानी अगर सिलेबस को समझना है तो एक बार ये वीडियो देखिएगा, आपको पूरा इसमें सिलेबस मिल जाएगा और इसका पीडीएफ भी मैं टेलीग्राम के Become Teacher टेलीग्राम में आपको मिल जाएगा। यहाँ पे इंग्लिश की बात करते हैं तो इंग्लिश में देखिए ग्रामेटिकल आइटम्स एंड स्ट्रक्चर्स में रीइंफोर्समेंट ऑफ आइटम्स लाइक, जैसे कि sequence of tenses in connected speech, ठीक है, ये पहला टॉपिक हमें पढ़ना है। दूसरा है reported speech in extended texts, uses of non finites, passive voice हमें पढ़ना, पंक्चुएशन में मार्क्स में जैसे सेमीकोलन, कोलोन, डैश, हाइफन, ठीक है, एंड एक्सक्लेमेशन मार्क्स और इसके अलावा जितने हैं। फिर हमारा नेक्स्ट टॉपिक प्रपोजिशन पढ़ना है, सिंथेसिस यूजिंग कोहेसिव डिवाइस पढ़ना है, ठीक। साथ ही साथ इसमें आगे अगर हम बढ़ते हैं तो इसमें हम लोग पढ़ेंगे phrases and idioms and including, यानी फ्रेजेस पढ़ना है, phrasal verbs and prepositional phrases, clause पढ़ना है, कंडीशनल क्लॉज, ठीक, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट जिसको सिंटेक्स भी बोलते हैं ना, आई थिंक, ठीक। तो ये आपका है इंग्लिश का। अब बात यहाँ पे करते हैं हम लोग कि मैथमेटिक्स में आपको क्या-क्या पढ़ना है, ठीक है। तो मैथ्स में देखिए सब कुछ लिखा हुआ है टेंथ स्टैंडर्ड का, यानी टेंथ का पूरा पूरा बेसिक है आपका। यहाँ पे अगर हम बात करते हैं तो टेंथ में यहाँ पे जैसे पहला मैथ्स का टॉपिक है संख्या पद्धति, नंबर सिस्टम। तो नंबर सिस्टम में इसमें टॉपिक दिया है, ये चैप्टर है संख्या पद्धति, क्या है चैप्टर है, इसमें टॉपिक है रियल नंबर, वास्तविक संख्या पढ़ना है। बीज गणित में हमें linear equation in two variable यानी बहुपद दो चर वाले रैखिक समीकरण, बहुपद दो चर में रैखिक युगपद समीकरण, द्विघात समीकरण, ठीक है। साथ ही साथ अगर हम बात करते हैं कुछ व्यवसायिक गणित में है जैसे शेयर एंड लाभांश, बट्टा, चक्रवृद्धि ब्याज, किस्तों में भुगतान। वही अगर हम बात करते हैं नियामक ज्यामिति यानी कि कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का सेक्शन पढ़ना ये टॉपिक है। ज्योमेट्री हमें पढ़ना है यानी यूक्लिड के ज्यामिति रेखाएं, मतलब जितने भी इसमें एंगल हो गए, को एंगल हो गए, ट्रायंगल होंगे और आपका क्वाड्रिलेटरल हो जाएगा, चतुर्भुज, क्षेत्रफल, वृत्त, बनावट, ये पूरा ये सभी टॉपिक्स हमें ज्यामिति पढ़ना है। साथ ही साथ इसमें हम लोग को क्षेत्रमिति पढ़ना है, यानी क्षेत्रमिति में आपका आ जाएगा सरफेस एरिया।
क्षेत्रफल, पृष्ठ क्षेत्रफल, समतल क्षेत्र का क्षेत्रफल, यानी टू डी सेक्शन और थ्री डी सेक्शन दोनों हमें यहाँ पे पढ़ना होगा, ठीक है। उसके बाद स्टैटिस्टिक्स आ जाएगा आपका, सांख्यिकी आ जाएगा, सांख्यिकी आपको पढ़ना है, ठीक है। अब उसके बाद इसमें एक लास्ट टॉपिक है हमारा त्रिकोणमिति, ठीक। तो ये रहा मैथ्स का सिलेबस। अब बात कर लेते हैं विज्ञान में हमें क्या-क्या पढ़ना है, ठीक है। तो विज्ञान में देखिए, साइंस में ये भी क्या है, टेंथ स्टैंडर्ड, पूरा टेंथ का ही है, ठीक, टेंथ लेवल जिसको हम लोग कह सकते हैं। इसमें जैसे पहला टॉपिक पादप, पादप एवं जंतु जनन, यानी ये बायोलॉजी का टॉपिक है, ठीक है। तो पादप एवं जंतु जनन एवं गुणवत्ता सुधार के लिए चयन, उर्वरक एवं खाद का उपयोग करने पे, कीटों रोगों से बचाव जाए कृषि, वाष्पीकरण, ये केमिस्ट्री का टॉपिक है, ठीक है। अगर हम ये बात करते हैं तो ये बायो का टॉपिक है, ठीक है, और ये किसका है, ये केमिस्ट्री का है, वाष्पीकरण, उष्मा का अवशोषण। फिर आगे देख लेते हैं क्या है, अगला देखते हैं यहाँ पे ठोस, द्रव और गैस, यानी कि मैटर की बात करते हैं, मैटर पढ़ना है पदार्थ, तो जिसमें ये भी केमिस्ट्री का टॉपिक है। किसका टॉपिक है, तो ये भी केमिस्ट्री का टॉपिक है, जिसमें आपको ये सारे शेप्स, आकार, फिक्स वॉल्यूम होता है ठोस में क्या, ये सारे चीजें, ठीक। तो ये किसके अंतर्गत आएगा, ये मैटर में आएगा। फिर हमें पढ़ना है तत्व, यौगिक और मिश्रण, समांगी, असमांगी, ये सारे, ठीक है। कोलाइडर, निलंबन, पूरा टॉपिक वाइज दे रखा है, ठीक है। एलिमेंट के बारे में आइसोटोप्स, आइसोबार, ये सब हमें इसमें टॉपिक कवर करना है। साथ ही साथ बात करते हैं फिर से यहाँ पे बायोलॉजी आ गया है, पौधे और जंतुओं में विविधता, ये पढ़ना है, ठीक है। पौधों के प्रमुख मूल, ये हमें पढ़ना है, ठीक। आगे अगर हम बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, तो यहाँ पे देखिए देख, क्या लिखा हुआ है कि जंतुओं के प्रमुख समूह अकशेरुकी, ठीक है, यानी फाइलम, इसमें बहुत सारे टॉपिक हैं जितने भी ये पढ़ना है। क्लोरोप्लास्ट, माइटोकॉन्ड्रिया, रिक्तिकाएं, ये सारी चीजें पढ़ना है, सेल से रिलेटेड सब कुछ है, ठीक। साथ ही साथ बात करते हैं सूक्ष्म जीव, अगला टॉपिक सूक्ष्म जीव में क्या क्या आएंगे, ये सारी चीजें हमें पढ़ना है। पदार्थों का अंतः कोशिकीय एवं लिविंग सिस्टम के बारे में समझना है। फिर अब फिजिक्स आ गया यहाँ पे, तो फिजिक्स में हमें क्या क्या कवर करना है, मोशन, मोशन में जो जो टॉपिक आ जाएंगे, डिस्टेंस आ जाएगा, दूरी आ जाएगा, विस्थापन आ जाएगा, यानी डिस्प्लेसमेंट आ जाएगा, ये सारे टॉपिक पढ़ना है। और वेग, त्वरण, सब कुछ इसमें पढ़ना है। साथ ही साथ फिर बात करते हैं इसमें तो बल और गति, यानी कि laws of motion, force and laws of motion topic से ये हमारा है। बल और गति, न्यूटन के गति नियम, ये सारे चीज इसमें आ जाएगा। फिर आपका वर्क, पावर एंड एनर्जी आ जाएगा, कार्य, ऊर्जा और शक्ति। अब जो जो इसमें टॉपिक इसके अंतर्गत आएगा वो हमें पढ़ना है। तो मैं सिर्फ चैप्टर का नाम लेते जा रहा हूँ। फिर यहाँ पे अगर हम बात करते हैं तैरती हुई वस्तुएं, यानी कि इसमें आर्किमिडीज प्रिंसिपल आ जाएगा, ठीक। ध्वनि यानी साउंड से रिलेटेड इसमें साउंड चैप्टर है, तो उससे रिलेटेड जितने टॉपिक आएंगे ये सारे चीजें हमें पढ़ना है, ठीक। हमारा है प्राकृतिक संसाधन भी टॉपिक है, ठीक है, इन्वायरमेंट स्टडीज बोलते हैं ना, ठीक है, ईवीएस जिसको बोला जाता है ना, आई थिंक। तो यहाँ पे होगा, ये सारे पढ़ना है। फिर वायु, जल एवं मृदा प्रदूषण, इसके बारे में थोड़े बहुत समझना है, ठीक। देखो फिर से केमिस्ट्री, केमिस्ट्री हो गया। अब मैं आप सभी को, अगर आप एप्लीकेशन से जुड़ के पढ़ाई करेंगे तो वहां पे आप सभी को टॉपिक वाइज एक एक केमिस्ट्री में क्या पढ़ना है, फिजिक्स में क्या करना है, वहां पे छाटा हुआ है। फिलहाल चलते हैं चलिए सिलेबस पे। हमें एसिड बेस एंड सॉल्ट्स, अमल भस्म, Acid base and salt chapter से जितने भी टॉपिक है इसमें रिएक्शन है या डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, ठीक है, डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, ये सारे चीज इसमें टॉपिक पढ़ना है। फिर यहाँ पे आ गया है मेटल एंड नॉन मेटल से, ठीक है, तो जितने भी इसके टॉपिक होंगे वो पढ़ना है। तत्वों के वर्गीकरण, ठीक है, उसके बाद हमारा पर्यावरण, वही ईवीएस वाला जो टॉपिक, तो इसको सारे पूरे के पूरे टॉपिक हमें कवर करना है, ठीक है। सजीव को परिभाषित, पधु पौधे से जंतुओं में प्रजनन, ये सारे टॉपिक है। विद्युत परिपथ देखो, फिर फिजिक्स यहाँ पे आ गया केमिस्ट्री के बाद, ठीक है, तो इलेक्ट्रिक से है, मैग्नेट चैप्टर से पढ़ना है आपको पूरा का पूरा। साथ ही साथ बात करते हैं यहाँ पे तो convergence and divergence of light पढ़ना है, लाइट के बारे में लेंस का नियम यानी कि आपको मिरर पढ़ना है और लेंसेज के बारे में पढ़ना है, ठीक। फिर प्राकृतिक संसाधन आ गया, ये फिजिक्स का है टॉपिक। तो ये पूरा साइंस है। तो साइंस में देख रहे हैं कि आपको ऊर्जा के स्रोत यानी ठीक है, ये भी एक टॉपिक पूछता है। साइंस में मैथ्स में पूरा का पूरा टेंथ है, पूरा का पूरा क्या है, टेंथ है। अब आपकी एकेडमिक पढ़ाई भले कंप्लीट अगर हम बात करते हैं ट्वेल्थ पास किए होंगे तो एकेडमिक पढ़ाई अभी फ्लो में रहेगा, लेकिन कुछ चीजें टेंथ का याद रहेगा या नहीं रहेगा तो ये भी आपको मायने रहेगा, थोड़े बहुत फायदा आपको मिल सकता है, ठीक है, क्योंकि अभी आप कॉम्पिटेटिव में तो गए नहीं होंगे, तो अभी एकेडमिक का ही है सारा चीजें। फिर सोशल साइंस में बात करते हैं तो सोशल साइंस बहुत ब्रॉड सेक्शन है यहाँ पे, ये भी पूरा का पूरा देखिए लिखा है मैट्रिक स्तरीय, भौगोलिक खोजें पढ़ना है, अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम, फ्रांस की क्रांति, नाजीवाद एवं हिटलर, प्रथम विश्व युद्ध एवं द्वितीय विश्व युद्ध के बारे में पढ़ना है। फिर इसमें जो भी कुछ आदिवासी समाज से जुड़े जितने भी हैं, ठीक है, जैसे बिरसा मुंडा, चुआरी, ये सब जितने भी हैं इसके बारे में पढ़ना है। कृषि और खेतिहर समाज वर्तमान समय में, अर्थव्यवस्था के बारे में कुछ पढ़ना है, राष्ट्र संघ, राष्ट्र संघ का प्रयास, राष्ट्र संघ की विफलता, ये सारे चीजें। यूरोप में राष्ट्रवाद हमें पढ़ना है, यूरोप में, ठीक है। फिर हमें समाजवाद एवं साम्यवाद 1917 के, ठीक है, बाल्शेविक क्रांति हिंद चीन में, भारत में राष्ट्रवाद 1914 से 1930 का, ठीक है, जो समय था ये प्रथम विश्व युद्ध के कारण। यहाँ पे अगर हम बात करते हैं खिलाफत आंदोलन, इसी में आपको टॉपिक मतलब पूरे इसमें दे रखा है। अर्थव्यवस्था और आजीविका, शहरीकरण एवं शहरी जीवन, व्यापार और भूमंडलीय एकीकरण, प्रेस संस्कृति के बारे में थोड़े बहुत समझना है। टॉपिक है उन्नीसवीं सदी के भारत में प्रेस का विकास। तो आप सिलेबस को मैं इतना डिटेल में जा रहा, आप लोगों को लग रहा होगा सर इतना क्यों आप बता रहे हैं, आपके नजर में तो कम से कम एक बार आप भले पीडीएफ हो सकता जाता हो तो आप पूरा पढ़ते भी नहीं होंगे, लेकिन वीडियो को मैं पढ़ रहा हूँ ना, आपको सिर्फ सुनना है देखना है। तो इसमें देखिए प्रेस संस्कृति थोड़े बहुत आइडिया मिल जाएगा, स्थितियों में विस्तार, अफवाह स्वरूप, अपवाह तंत्र, नदियां, जलाशय, ये सब चीज इसमें पढ़ना है। भारतीय जलवायु के प्रभावित करने वाले कारक, प्राकृतिक वनस्पति एवं वन्य प्राणी वनस्पति के प्रकार, ठीक है। इसको आप वीडियो को चाहेंगे यहाँ पे तो 1.5x पे बढ़ा के देख लीजिएगा, ठीक है। अब हम यहाँ पे बात करते हैं कि अभी और टॉपिक है जैसे जनसंख्या का आधार, भारत के पड़ोसी देश, उसके बारे में थोड़े बहुत आपको चर्चा यहाँ पे समझना है, या आपको मैप से पढ़ना है, मानचित्र अध्ययन अध्ययन यानी कि क्षेत्रीय अध्ययन भी पढ़ना है, ठीक। अब उसके बाद संसाधन आपको पढ़ना है, जिसमें आपको क्या क्या मिल जाएगा, संसाधन का महत्व, सतत विकास की अवधारण प्राकृतिक संसाधन, कृषि संसाधन, जल संसाधन पढ़ना है, खनिज संसाधन पढ़ना है, वन्य एवं वन्य प्राणी संसाधन पढ़ना है। तो जितना आपको लग रहा है ना कि इतना टॉपिक है, ये चैप्टर है, लेकिन इसमें पढ़ना बहुत ही कम है, ठीक है। लग रहा है कि इतना बड़ा ब्रॉड है, ब्रॉड टॉपिक है, लेकिन पढ़ना पॉइंट वाइज जो जो दिया है वही पढ़ना है। तो बहुत छोटे छोटे टॉपिक है, समझना है और क्वेश्चन यहाँ से बिल्कुल इजी से बन जाएगा, ठीक है। सिलेबस बहुत बड़ा है, लेकिन जब आप पढ़ाई करेंगे, जब क्वेश्चन बनाने बैठेंगे तो आप सारे क्वेश्चन बनने लगेगा, ठीक है। यहाँ पे निर्माण उद्योग के बारे में पढ़ना है, परिवहन, ठीक, बिहार प्राकृतिक, समकालीन विश्व में लोकतंत्र, लोकतंत्र का व्यापक अर्थ, संविधान निर्माण, भारतीय संविधान की विशेषताएं, लोकतंत्र में चुनावी राजनीति। तो ये था पूरा का पूरा। अभी और है, ठीक है, अभी और है। भारत में चुनावी प्रणाली है, संसदीय लोकतंत्र की संस्थाएं हैं, सत्ता के साझेदारी, लोकतांत्रिक आधार, सत्ता में साझेदारी, ये रहा। तो ये पूरा खत्म हुआ एसएसटी। तो एसएसटी बड़ा है ही, लेकिन क्वेश्चन कितना पूछता है, 20 क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है, 20 क्वेश्चन। सबसे ज्यादा इसमें इंपैक्ट पड़ता है तो मैथ और हिंदी, ठीक है, मैथ हिंदी, और जो हिंदी नहीं लेगा उर्दू, क्योंकि 25-25 क्वेश्चन रहता है, ये तो 20 ही क्वेश्चन रहेगा। और रीजनिंग तो आपको मैं बता रहा हूँ कि सिर्फ 10 क्वेश्चन पूछता है, जैसे सिलेबस में भी चर्चा किए थे। तो इसमें आप लोग देख पाएंगे कि एनालॉगी, क्लासिफिकेशन, सीरीज, कोडिंग, बिल्कुल बेसिक बेसिक, क्योंकि 10 क्वेश्चन रहेगा तो क्या सबसे थोड़ी पूछ देगा। कभी इस साल से इसमें से उठाया, कभी इस साल छोड़ दिया, ये तो सब टॉपिक में से तो हो नहीं सकता ना 10 क्वेश्चन, तो इसीलिए कभी कुछ कुछ से मिला मिला कर पूछता है, ठीक है, लेकिन पढ़ना तो सब पड़ेगा। तो ये यहाँ पे देखो coding decoding, blood relation, direction, ये मुख्य पॉइंट जो ऊपर वाला है ना, ये एकदम जरूरी से आपको कवर कर लेना है, ठीक है। ये जितना है coding decoding decoding, blood relation, direction sense, ठीक है, लॉजिकल वेन डायग्राम ये पढ़ो मत, अल्फाबेट टेस्ट, सिटिंग अरेंजमेंट ये भी उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, मतलब कभी कभी मैथमेटिकल ऑपरेशन वाला जो नंबर वाला है, ठीक है, ये चीज है, मिसिंग कैरेक्टर जरूरी है, नंबर रैंकिंग एंड टाइम जरूरी है, ठीक है, सिलोगिज्म जरूरी है, सीक्वेंस टेस्ट, एलिजिबिलिटी टेस्ट, ये सारे चीजें हैं, ठीक है। और कुछ आपको आ जाएगा एनालिटिकल रीजनिंग में, जैसे कि आपको कथन और तर्क वाला में आ जाता है। तो ये आपका पूरा का पूरा क्या है, रीजनिंग है, ठीक। अब यहाँ पे अगर हम बात करें तो ये पूरा सिलेबस हुआ, ठीक है। अच्छा, इसमें उर्दू का भी सिलेबस है, आपको पीडीएफ देख के समझ लीजिएगा, क्योंकि मुझे उर्दू आती नहीं है, माफी चाहता हूं, तो इसलिए मैं इसको तो बारे में बता नहीं सकता, तो गलत जानकारी देने से अच्छा है कि जानकारी को ना दिया जाए, ठीक है। यानी आप लोग इसका टेलीग्राम पे दे दूंगा और जो इनको उर्दू आती है वो इसको उर्दू का समझ लीजिएगा, ठीक है। क्या चीज, इसका सिलेबस। तो ये पूरे के पूरे सिलेबस थी। अब यहाँ पे मैं आप सभी को बताने जाता हूँ कि अगर कोई स्टूडेंट्स मान लीजिए D.El.ED ये एग्जाम दिया, एंट्रेंस एग्जाम, उसका निकल गया, फिर एडमिशन जब हो गया, जैसे 2024 में अभी बच्चे का एडमिशन चल रहा है, तो जिनका एडमिशन हो जाएगा ना, तो एडमिशन के बाद से ही आप क्या हो जाएंगे, एलिजिबल हो जाएंगे, ठीक है। आप क्या हो जाएंगे, एलिजिबल हो जाएंगे CTET के लिए। एडमिशन आपका हो गया, आप अब जब भी CTET का फॉर्म आएगा भरिए, आप एग्जाम दीजिए। एडमिशन के एक दिन बाद से ही रजिस्ट्रेशन जब हो जाता है ना, रजिस्ट्रेशन जब हो जाएगा तो एक दिन बाद से ही आप CTET के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। जैसे 2024 में एग्जाम हुआ, दिसंबर में CTET का आएगा फॉर्म भर देना है, नवंबर अक्टूबर नवंबर में आएगा उस समय भर देना है। तो 2025 में आपका जब एडमिशन होगा तो उस समय मान लीजिए जुलाई में एक आता है एग्जाम CTET का, तो जुलाई के पहले आपका एडमिशन हो जाएगा, तो आप जुलाई के लिए एलिजिबल हो गए। जुलाई के बाद अगर आपका एडमिशन होता है D.El.ED में तो आप दिसंबर वाला एग्जाम दे देंगे, ठीक है। तो इसमें कहीं परेशानी नहीं, क्योंकि कुछ बच्चे ये सोच रहे हैं कि मैं दे पाऊंगा या नहीं दे पाऊंगा, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ ये भी चीजें हैं कि आप ग्रेजुएशन किए हैं तो 6 टू 8 का टीचर बनेंगे, ग्रेजुएशन नहीं किए हैं तो 1 टू 5 का टीचर बनेंगे, ठीक है। तो इसमें फिर CTET के बारे में एक अलग से वीडियो बन जाएगा। बस मुझे ये समझाना था कि एलिजिबल होंगे कि नहीं होंगे, कब होंगे, ठीक है, क्योंकि ये ज्यादा, क्योंकि वीडियो बहुत बड़ा लंबा डाउट हो जाएगा, इसका सिलेबस में बात करते हैं। अब एक आते हैं मुख्य बिंदु पे। मुख्य बिंदु क्या है, यानी कि बुक्स के बारे में कि सर बेस्ट बुक्स बताइए। मार्केट में बहुत सारे बुक्स की अगर हम बात करते हैं, उनमें से जो बुक्स मैं बताऊंगा वही आपको बुक्स फॉलो करना है, क्योंकि वो बुक्स फॉलो करेंगे किनको फॉलो करना है, जो बच्चे यूट्यूब से तैयारी करते हैं, ठीक है, Become Teacher के माध्यम से या फिर कहीं से भी अगर आप तैयारी करते हैं, तो मैं आपको ज-, सही जानकारी दे रहा हूँ कि आप बुक्स कौन सा फॉलो करना है, ठीक है। आप बुक्स मात्र दो लेना है, ठीक है। बुक्स आप कौन सा दो लीजिएगा। पहला बुक अगर मैं बात करूं, मुझे ये बुक पर्सनली अच्छा लगा जब आया था 22 में, ठीक है। यहाँ पे अगर बात करूं डेट भी दे रखा है, देखो 2022। अब अपडेटेड वर्जन थोड़ा सा ले लीजिएगा 2024 का। मुझे ये बुक अच्छा इसलिए लगा था कि उस समय कोई बुक ऐसा मार्केट में नहीं था, क्योंकि इसमें पूरे के पूरे सिलेबस के अकॉर्डिंग दिया हुआ है। हम कह सकते हैं कि मान लीजिए 20% 10% कम हो सकता है मटेरियल, लेकिन पूरा का पूरा ये सिलेबस के अकॉर्डिंग ही है। तो आप ये एक्सीलेंट का है D.El.ED बुक ले सकते हैं, क्योंकि इसमें क्या किया गया है, आपको थोड़े बहुत थ्योरी देके फिर क्वेश्चन दिया गया, तो क्वेश्चन ही सर प्रैक्टिस कर जाओ, क्या दिक्कत है। तो इसमें गाइड के रूप में ये काम करेगा, ठीक है, कि थ्योरी भी दिया है, ऐसा नहीं है कि थ्योरी नहीं दिया है। तो D.El.ED ये एक्सीलेंट का है, ध्यान रखना एक्सीलेंट का। मैं किसी भी बुक का एक बात बताता हूँ, प्रमोशन नहीं करता हूँ, मैं सही जानकारी देता हूँ और सही चीज सभी चीज को आपके सामने रखता हूँ। अगर हर साल ऐसा ही किताब, यही किताब के बारे में चर्चा करता हूँ। बहुत बहुत सारे किताबें अगर हम बताना चाहें तो हजारों बुक यहाँ पे रख सकते हैं, उसमें से बेस्ट मैं निकाल रहा हूँ। देखो यहाँ से, यहाँ पे मैं बात करूँ कि सामान्य हिंदी, गणित, जो भी जितने भी टॉपिक है इसमें बिल्कुल सिलेबस से दिया हुआ। ये करने के बाद, ठीक है, ये आपको करने के बाद तुरंत उसके बाद आप यूनिक का D.El.ED का क्वेश्चन बैंक ले लीजिएगा। तो एक तो ये है 23 वाला, मान लेते हैं ये 23 22 23 का इसमें क्वेश्चन देखने को मिलेगा, 22 और 23 का, 2022 में जो पूछा है 2023 का। इसके बाद एक 2024 का भी आपको ले लेना है। तो आप स्किप कर दीजिएगा एक बुक कौन सा पता है, जैसे मान लीजिए इसमें 2022-23 का है तो ये ले सकते हैं। अदरवाइज आप ये ना लेके अभी जो 2024 का आएगा ना यूनिक का, ठीक है, क्वेश्चन बैंक जो 2024 में क्वेश्चन पूछा हुआ है उसका जो आएगा वो ले सकते हैं। तो ये पुराना वाला ना लेके दो, जो 2024 में क्वेश्चन पूछा हुआ है वो ले सकते हैं। ठीक, अब सबसे मुख्य बिंदु कि आप बिना बुक लिए हुए भी पढ़ सकते हैं। कैसे? आप हमारे एप्लीकेशन के माध्यम से पढ़ सकते हैं। आप ये दोनों बिना बुक लिए हुए, ये अगर एप्लीकेशन से जो लोग नहीं पढ़ना चाहते हैं, अगर स-, उनका बेसिक सब कुछ ठीक है, मतलब उनको सिर्फ प्रैक्टिस करना है, तो जिनको प्रैक्टिस करना है वो दोनों बुक ले सकते हैं। लेकिन सब कुछ बिना बुक का अगर मैं बात करूं तो आप सभी के लिए सबसे बेस्ट अगर हम बात करते हैं प्लेटफॉर्म, आप एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिएगा Become Teacher, और यहाँ से आप लोग अपनी तैयारी बेहतरीन कर सकते हैं। आप शॉर्ट्स देखिएगा Become Teacher पे तो वो 2024 का रिजल्ट आपको पता चल जाएगा। उत्सव बैच अभी 599 मिल रहा है। कितना मिल रहा है? 599, ठीक है। तो 599 में आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं और पूरा का पूरा कंप्लीट पैकेज मिल जाएगा। जो मैं प्रीवियस ईयर, प्रीवियस ईयर की चर्चा किया था क्वेश्चन बैंक, उसका पीडीएफ आपको ये फ्री में मिल जाएगा, ठीक है। एक सौ उनचास नहीं देना पड़ेगा। तो बिना बुक की तैयारी आप एप्लीकेशन के माध्यम से थ्योरी, क्वेश्चन सब कुछ 599 में आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो इस बैच को ज्वाइन करके आप पूरे अच्छे तरीके से तैयारी कर सकते हैं। इस बैच को आपको ज्वाइन कैसे करना है, तो आपको करना कुछ नहीं है, आप प्ले स्टोर पर जाइएगा, ठीक है, Become Teacher सर्च कीजिएगा। Become Teacher जब सर्च करेंगे तो यहाँ से आप इंस्टॉल कीजिएगा। इंस्टॉल करने के बाद ये ऐप कुछ इस तरीके से दिखेगा, रजिस्टर कीजिएगा। इंस्टॉल करने के बाद, रजिस्टर करने के बाद आपको जाना है यहाँ पे पेड कोर्स में। पेड कोर्स जाने के बाद आप उत्सव बैच ज्वाइन कर लीजिएगा और तैयारी कर लीजिएगा। ये वीडियो थोड़ी सी लंबी हुई है क्योंकि मुझे पता है कि इसके बारे में आप सभी को बताना था, कुछ कंप्रोमाइज मैंने नहीं किया है। पार्ट वन का VIDEO LINK आपको दे दिया जाएगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं अनदर अपडेट में। Thank you so much, bye, take care. जो भी स्टूडेंट्स नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा।